अस्राम अलेकुम एवरीवाइन और वोलकम बाक तो माई यूट्यूब चैनल एक्रावधीक कैसे हैं जी आप सब लोग उमीद करती हूँ कि आप सब लग फिट होंगे ठीक ठाक होंगे और मज़े में होंगे आज के इस नई वीडियो में मैं आपके लिए बेबी गल्स डॉमपर के स्टाल जम सूट के स्टाल बोडी को और बोडी सूट के स्टाल जो हैं वो लेकर आए हूँ आप लोग अगर समर में बेबी गल्स के कमफोटेबल ड्रैसिस आती हैं तो आप लोग इस टाइब के रॉमपर्स बनवा सकती हैं, बहुत comfortable होते हैं और इस सिप में आप लोगों को स्यदा कोई लैसिस की, डिजाइनिंग की जरूरत भी नहीं पड़ती क्योंकि ये अच्छी लुक में होते हैं तो उनके साथ बहुत कम लैसिस आप लोग यूज कर सकते हैं तो जो अपने बेबी गल्स ट्रैसिस में बिल्कुल भी लैसिस चंद नहीं करती, वो इस टाइब के रॉमपर्स टेज करवा सकती हैं ये स्टालिश होते हैं और काफी प्यारी भी लगते हैं आप लोगों को आज की वीडियो में काफी प्यारी रॉमपर्स टिखाऊंगी जो आप लोग अपने टेलर से स्टेज करवा कर भी पहना सकती हैं इनमें बहुत सिंपल स्टालिंग है, फुल कटिंग, वन कटिंग स्टाल होता है और बहुत प्यारा भी लगता है, अगर आप लोग प्लेन में बनवाना चाहें रॉमपर्स तो कोई फ्रेश कलर लेकर उसके साथ रॉमपर बनवा ले, जैसे इसमें पिंक में देखें कितनी बनवा सकती हैं, इनमें पॉकिट्स भी लगवा सकती हैं, काफी अच्छी लगती हैं, और विदाउट पॉकिट्स आप लोग इस तरह से कोई प्यारे से जो पैच मिल जाते हैं, बटरफ्लाइ बने होते हैं, या पर कुछ भी नियां उन पर फ्लावर बगारा बनाओ तो व पैने हुए भी काफी प्यारे लगते हैं, अगर आप लोग एक रॉमपर बनवा कर पैना कर देखें, अगर आपको अच्छा लगता है, तो आप लोग इस टाइप के बहुत सारे डिफरेंट रॉमपर बनाते हैं, हर एक की जो स्ट्रिंग पैटर्न हैं, वो भी डिफरेंट हैं, और इनकी लोग भी बहुत डिफरेंट डिफरेंट आपको दिखाई दे लिए होगी, डिफरेंट टाइप के रॉमपर होते हैं, और इफरेंट टाइप के इनकी स्टाइलिंग होती है, जो आप लोगों को इसमें टॉटल वीडियो में ही रिखाई देगी, आज की और वाचिन इस वीडियो, रॉमपर्स की और जमसूट वगारा की वीडियो मैंने अप्लोड भी की हुई है, वो भी बहुत अच्छी है, और में भी नहीं डिजाइनिग आपको मिलेगी, जो अलग देखना चाहें, वो हमपेस का विजट कहें कि वो वीडियो जरूर देख तक के लिए अपना बहुत सारा ख्यार रखियेगा, लौ में याद रखियेगा, अलाहाफेज